आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hi everyone, यहाँ पर क्वेश्चन में दिया जा रहा है what is the percentage dissociation of 0.1 molar solution of acetic acid. ठीक है, यहाँ पर जो है हमको परसेंटेज डिसोसिएशन बताना है कितना होगा, और वो भी आपको सॉल्यूशन का जो कंसंट्रेशन है दिया जा रहा है 0.1 molar solution of acetic acid. ठीक है, सो यहाँ पर जो है ये आपका acetic acid दिया गया CH3COOH, और ये जब आपका डिसोसिएट होता है तो क्या बनाता है यहाँ पर H plus, और यहाँ बनाएगा CH3COO minus. ठीक है, सो अगर डिग्री ऑफ डिसोसिएशन जो है हमने ले लिया, डिग्री, डिग्री ऑफ डिसोसिएशन ये हम लोगों ने क्या ले लिया, अल्फा ले लिया। ठीक है, और यहाँ पर जो कंसंट्रेशन था C पहले और इनका कंसंट्रेशन था जीरो। ठीक है, जैसे इक्विलिब्रियम स्टेब्लिश हो जाएगा तो क्या हो जाएगा कुछ समय बाद, तो ये C माइनस सी अल्फा कुछ घट जाएगा, यहाँ C अल्फा बन जाएगा, यहाँ C अल्फा बन जाएगा, तो ये हो जाएगा C वन माइनस अल्फा। ठीक है, सो यहाँ पर जो है ये आपका जो डिसोसिएशन कांस्टेंट होता है, acid dissociation constant K A of acetic acid. ठीक है, सो K A of acetic acid जो है ये क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा यहाँ से आपका ये H प्लस आयन का concentration into C H three C O minus ion का कंसंट्रेशन डिवाइडेड बाई आपका क्या हो जाएगा यहाँ concentration of C H three C O H. ठीक है, ये हो जाएगा। और यहाँ से आपका जो है मैं इसका वैल्यूज रख देता हूँ C alpha dot C alpha divided by C one minus alpha, तो यहाँ से आ जाएगा क्या C alpha square divided by क्या हो जाएगा यहाँ से आपका वन माइनस अल्फा। अल्फा बहुत छोटा होता है तो हम क्या कर लेते हैं इसको जीरो मान लेते हैं, मतलब नेग्लिजिबल कर देते हैं, तो वन माइनस अल्फा की जो वैल्यू आएगी वो हमारा क्या हो जाएगा अप्रोक्सीमेटली वन हो जाएगा। ठीक है, सो यहाँ से आ जाएगा K A is equal to C alpha square, तो यहाँ से this implies alpha is equal to क्या हो जाएगा K A divided by C. तो यहाँ के ए की वैल्यू भी दी गई है हमको, कितना दिया गया है यहाँ हम देख लेते हैं। के ए का वैल्यू जो है टेन की पावर माइनस फाइव दी गई, टेन की पावर माइनस फाइव डिवाइडेड बाई आपका कितना है जीरो पॉइंट वन। ठीक है, सो ये आपका मोलर कंसंट्रेशन दिया गया जीरो पॉइंट वन, इसको मैं लिख सकता हूँ क्या हो सकता है टेन की पावर माइनस वन मोलर कंसंट्रेशन हो जाएगा। तो यहाँ टेन की पावर माइनस वन लिख देता हूँ, ये आपका आ जाएगा अंडर रूट टेन की पावर माइनस फोर, और टेन की पावर माइनस फोर जो है ये कितना हो जाएगा आपका यहाँ पर टेन की पावर माइनस टू। ठीक है, और अल्फा का वैल्यू जो है टेन की पावर माइनस टू मतलब वन अपॉन हंड्रेड हो जाएगा। ठीक है, तो इसको परसेंटेज में जब लिखेंगे कितना हो जाएगा वन परसेंट हो जाएगा। क्या हो जाएगा यहाँ पर वन परसेंट हो जाएगा, ठीक है। सो हमको यहाँ पर जो है परसेंटेज डिसोसिएशन देख बताना था, ठीक है। सो अल्फा का वैल्यू जो है ये आ रहा है आपका जीरो पॉइंट जीरो वन और परसेंटेज में लिखेंगे तो अल्फा इज इक्वल टू कितना आ जाएगा, वन परसेंट, ठीक है। सो परसेंटेज डिसोसिएशन पूछा था तो अल्फा का जो है यहाँ पर कितना हो जाएगा आपका option number four. So option four is the correct answer, ठीक। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।